सो आज की इस वीडियो में इसमें पल्सर में जो सेंसर वगैरह आते हैं उसके बारे में हम इसमें डिटेल में वीडियो बनाने वाले हैं। मल्टीमीटर से चेक कर लेंगे कि इसमें जो सेंसर आता है कार्बोरेटर में क्या ये इंपॉर्टेंट है, अगर किसी ख़राब हो जाता है तो क्या उसके पिकअप में प्रॉब्लम आएगा। अभी मॉर्निंग में इसको फास्ट स्टार्ट कर रहा हूँ, तो चलिए पहले फास्ट स्टार्ट कर लेते हैं, देखते हैं। हाँ स्टार्ट हो गया। आरपीएम अभी देखो नॉर्मल है इसका आरपीएम, ये देखो अभी इसका आरपीएम नॉर्मल क्यों है, क्योंकि हमने ये वाला जो तार देख रहे हैं ये खुला हुआ है, ये एक्चुअली ऑटो चौक का होता है। आज का मुद्दा ये है, जब कार्बोरेटर देख रहे हैं इसका, इसके बगल में देखो ये वाला एक सेंसर है, ये देखो इस सेंसर का क्या काम होता है आज के वीडियो में बताने वाले हैं। क्या ये सेंसर ख़राब हो जाते हैं या फिर आप इसमें आ, मतलब निकाल दो, क्या बाइक स्टार्ट होगा या फिर बाइक का क्या प्रॉब्लम आएगा, इस सेंसर का काम क्या होता है। और ये वाला सेंसर का जो कनेक्शन है वो आपका सीडीआई से होता है। ये सिर्फ पल्सर बाइक के नहीं होता है, जितना भी बाइक है सभी बाइक में होता है। पल्सर में इस तरीके का सिस्टम रहता है, बट दूसरे गाड़ी में दूसरे टाइप का सिस्टम रहता है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा और इसका मल्टीमीटर में चेक करके दिखाऊंगा इसका क्या रीडिंग है, कैसे इसको चेक करते हैं। एक्चुअली ये है TPS Sensor, इसका नाम है थ्रॉटल पोजीशन सेंसर। आपका थ्रॉटल, ये वाला जो थ्रॉटल देख रहे हैं ऊपर है नीचे है, उस हिसाब से ये वाला सेंस करता है और आपका आरपीएम जो है कम ज़्यादा करता है और आपका सीडीआई को ये सिग्नल देता है। ये टैंक वगैरह सब कुछ मैं उतर के बिल्कुल आपको डिटेल में वीडियो दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम इसको बाइक को स्टार्ट करेंगे। अभी जो इसका सेंसर है देखो खुला हुआ है, ये वाला सेंसर, तो क्या स्टार्ट होगा और आरपीएम में क्या प्रॉब्लम आएगा देखो, चलो दबाते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं, देखो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से है, एकदम आइडलिंग कर रहा है थाउजेंड पे। और साउंड सुन लो इंजन का, आप इंजन का साउंड सुन लेंगे। सो एज एज सच मुझे प्रैक्टिकल लाइफ में कोई भी, कोई भी, कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं दिख रहा है कि मैंने इसका सेंसर हटा दिया है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं दिख रहा। बट कंपनी ने ये वाला सेंसर क्यों दिया, अगर प्रॉब्लम नहीं आता है तो इसको समझते हैं, इस बाइक को ऑफ करते हैं और जो भी टैंक वगैरह है सीडीआई वगैरह बाहर निकालते हैं। और मेरे पास दो कार्बोरेटर है, एक है इसका लगा हुआ है और दूसरा जो आपके बाइक में होगा, तो चलो उसको दिखाता हूँ और प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ मल्टीमीटर के साथ। तो समझते हैं इस सेंसर का काम क्या होता है। ये देखो, ये सीधा इसके सीडीआई में जुड़ा हुआ है, ये आपका पल्सर जैसा सेंसर। अगर आप ओल्ड वाला कार्बोरेटर देखेंगे, ये बजाज बॉक्सर मतलब जो ओल्ड बाइक आते थे हंड्रेड सी सी, या फिर आप मान लो स्प्लेंडर का जो ओल्ड मॉडल है उसमें भी लगभग ऐसे टाइप के कार्बोरेटर है, उसमें भी सेंसर वगैरह नहीं, इसमें देखो कोई भी सेंसर वगैरह नहीं, नॉर्मल मैनुअल है, ठीक है। अब बात करते हैं, मेरे पास और एक कार्बोरेटर है जिसमें इस तरीके का सेंसर नहीं, ये पल्सर वाले में होता है। ये आपका होंडा साइन या फिर आपका पैशन प्रो हो गया, इस टाइप का जो कार्बोरेटर होता है उसमें देख, उसमें आप ध्यान से देखेंगे तो इस, इस टाइप का एक कपड़ा होता है, इसमें तीन पॉइंट आते हैं, इसमें एक प्लग रहता है।
तो इसका सेंसर ये वाला भी टीपीएस सेंसर है और ये वाला भी टीपीएस सेंसर है। ये वाला टीपीएस सेंसर पल्सर से भी एडवांस है। आपके बाइक अगर ऐसा टीपीएस सेंसर लगा हुआ थ्रॉटल पोजीशन सेंसर जो कि कार में टाइप में आता है तो ये वाला बहुत एडवांस है। इसमें तीन पिन है। इसमें देखो सिर्फ़ दो तार है। दोनों का काम मैं बताऊँगा, दोनों का रीडिंग में बताऊँगा और अगर ख़राब हो जाता है तब भी क्या प्रॉब्लम आता है वो मैं आपको बताऊँगा। सो सबसे पहले आपको मल्टीमीटर लेना है और इसको कंटिन्यूटी पे चेक करेंगे हम, इसमें सेट करिए। तो इस पोर्शन पे इसमें कंटिन्यूटी दिखाता है, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, अभी सेंसर को चेक करने के लिए एक ही तरीका है। इसमें देखो दो प्रोब है, पॉजिटिव नेगेटिव किसी में भी आप लगा सकते हो। इसमें जस्ट हमको कंटिन्यू चेक करना है। अभी इसमें इस तार मैंने लगा दिया, इसमें देखो कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। अभी जैसे ही हम इसमें लगाएँगे और यह यहीं पे आप, आपका चुंबक रहेगा, मेरे पास चुंबक है नहीं, मतलब हट खट चुका है, तो मैंने अलग से एक चुंबक टुकड़ा रखा है, कोई बात नहीं, सेम काम करता है। इसमें कमर से आता है, चुंबक आता है, मेरे पास खो गया तो सिंपली इसमें हम इसमें लगा देंगे। ये वाला सेंसर है, ये देखो जैसे हमने सेंसर लगाया, मतलब ये अभी थ्रॉटल जो है ना, मतलब क्लोज पोजीशन में, हमने थ्रॉटल दिया नहीं है क्लोज पोजीशन में। ये देखो अभी इसमें बीप का साउंड आ रहा है, मतलब ये कनेक्टेड है, ठीक है। अभी अभी देख सकते हैं कनेक्टेड है। जैसे ही हम इसका थ्रॉटल देंगे, थोड़ा सा देंगे, कोई चेंजेस नहीं है, कोई चेंजेस नहीं है। देखो आपस में जैसे इसको क्रॉस करेगा, जैसे आप अब मान लो अभी नब्बे हंड्रेड या फिर हंड्रेड टेन का क्रॉस करेंगे, ये देखो बीप क्रॉस हो गया, बीप बंद हो गया इसका। इसमें देखो कोई भी कंटिन्यूटी नहीं दिखा रहा है, साउंड आ रहा है बीप का। अभी जैसे हम क्रॉस करेंगे ये बीप बंद हो गया। ये एक्चुअली उतना एडवांस नहीं है, मतलब ये सेंस थोड़ा बहुत नहीं कर पाता कि कितना पोजीशन में थ्रॉटल है। जैसे आप इसमें अभी जीरो पे है, ठीक है, अभी तो आपने बीस पे चला रहे हैं, अभी अभी आप फोर्टी पे चला रहे हैं, सिक्सटी पे चला रहे हैं, तो सिक्सटी सेवेंटी तक एट्टी तक ये नॉर्मल चलेगा। जैसे ही आप पूरा हंड्रेड या फिर हंड्रेड टेन क्रॉस करेंगे तो आपका इसका जो इग्निशन है वो उसका टाइमिंग एडवांस हो जाएगा। सिर्फ आप यही जान लीजिए, इग्निशन का टाइमिंग एडवांस हो जाता है। तो इसमें थोड़ा बहुत एडवांस नहीं रहता है, मतलब इसमें इस सेंसर उतना ज़्यादा अच्छे तरीके से सेंस नहीं कर पाता है, ठीक है। बट जो होंडा साइन वाला गाड़ी है जिसमें इस तरह का सेंसर रहता है, जिसमें ये तीन तीन पॉइंट रहते हैं, तीन पॉइंट, इसमें तो दो पॉइंट है, ये अब बहुत ज़्यादा एडवांस रहता है। ये पूरा आपको बता देगा कि भाई आपका थ्रॉटल किस पोजीशन में है, आप थ्रॉटल पूरा खोले हो कि आधा खोले हो, सब ये सेंस कर लेगा। उस हिसाब से आपका जो बाइक का टाइमिंग, बाइक का जो चाल है वो चेंज करेगा, ठीक है। तो अगर आपका बाइक का सेंसर है, मतलब मान लो आपने खोल कर रखा है, ये वाला सेंसर जो है मान, मान लो आपने, बहुत सारे लोग इसको ध्यान भी नहीं रहते, खोल कर रखते हैं, तो खोलने से क्या होगा, बाइक हमेशा जैसे आपने इसको खोला है, मतलब इसमें कोई भी बीप नहीं आ रहा है, बीप नहीं आ रहा है मतलब क्या, बीप इसमें कौन से पोजीशन में नहीं आता है, तो बीप कौन से पोजीशन में करता है, इसमें मैंने वापस लगा दिया है, आप देख लो बीप कौन से पोजीशन में करता है। अभी देखो बीप कर रहा है, ठीक है। मान लिया आप, मान लो आपने इसको खोल कर रखा है, मतलब ये बीप नहीं कर रहा, मतलब ये आपस में कनेक्टेड नहीं है, तो सी डी I को ये पता चलेगा कि भाई आपने हमेशा थ्रॉटल जो है फुल लेकर रखा है।
इस पोजीशन में बीप जिप जिस पोजीशन में आपका बीप नहीं करेगा उस पोजीशन में आपने रखा है, मतलब इसको आपको खोल के रखा है और आपने लगा कर रखता ना, अगर आप अगर आपने इसको लगा कर रखते तो क्या होगा, इसमें बीप होता, कनेक्टिविटी होता, मतलब इसका जो नॉर्मल पोजीशन में चलता। बट जैसे आप फुल थ्रोटल देते हैं, इसमें देखो बीप कट हो गया। अगर आपने इसका लगाना और इसको खोलना एक ही बात है, अगर आपने फुल थ्रोटल दिया है तो इस पोजीशन में क्या होगा, आपने हमेशा, अगर इसमें आपको खोल रखा है ना, तो हमेशा आपका बाइक ज़्यादा तेल पिएगा, मतलब ऐसा प्रैक्टिकल नहीं है, थोड़ा बहुत ज़्यादा तेल पीता है, और आपका टाइमिंग हमेशा एडवांस ही रहेगा, ठीक है। जैसे आपने फुल थ्रोटल देकर रखा है, उस एडवांस टाइमिंग में ये वाला सी डी आपको स्पार्क जनरेट करेगा, क्योंकि आपने खोल कर रखा है, सी डी को पता नहीं चलेगा कि भाई आपने तो इसमें खोल कर रखा है, मतलब आपने फुल थ्रोटल दे के रखा है। और जब आप इसमें कनेक्ट कर देते हो, देखो इसमें बीप का साउंड आएगा, मतलब इससे पता चलता है कि भाई ये बाइक नॉर्मल पोजीशन में है, अभी इसको एडवांस टाइमिंग इसको नहीं करना है। तो यही मैं बोलने वाला था। लाइफ में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आता है, बट अठारह बीस का प्रॉब्लम आ ही जाता है। तो ये होंडा साइन देख सकते हैं। सबसे पहले इसमें देखो, इसमें तीन प्रोब है। मिडिल वाला हमेशा नेगेटिव का होता है और दोनों साइड अलग सेंस करता है। जैसा आपने अपने थ्रोटल अभी नहीं दिया, मतलब बाइक आपका स्टार्टिंग में है, मतलब बाइक अपना खड़ा है, आइडलिंग पे चल रहा है, तब जाके ये रीडिंग देगा। आप अगर आधा थ्रोटल खोलते हो उस हिसाब से ये सी डी आई को रीडिंग देगा। अगर आप फुल थ्रोटल करते हो, पूरा फुल थ्रोटल, उस हिसाब से सी डी आई को, मतलब तीन बार ये सी डी आई को टाइमिंग देता है, इस हिसाब से तीन बार, मतलब ये बहुत एडवांस है। तो सबसे पहले मैं आपको चेक करने वाला हूँ, चेक कराने वाला हूँ। ये देखो, इसमें देखो, इसमें प्रॉपर रीडिंग शो करता है, उसमें तो रीडिंग शो ही नहीं कर रहा। तो पहले हम इसमें जो मिडिल वाला पॉइंट है उसमें चेक करना है। ये ये वाला जो पॉइंट है पहले आप इसमें लगा दीजिए मिडिल वाला पॉइंट पे, और एक आपको इसमें लगाना है। ये देखो रीडिंग कितना आ रहा है, 570, मतलब आपका मतलब 500 से ऊपर आएगा। तो मतलब आपका थ्रोटल जो है अभी अपने बंद पोजीशन में रखा है, मतलब मतलब बाइक आपका स्टार्टिंग में, अपने कहीं गया नहीं है। अभी देखो ये है, अभी थ्रोटल को हम थोड़ा सा बढ़ाएंगे, देखो ये हमने थोड़ा सा बढ़ाया, देखो रीडिंग बढ़ रहा है ना, ये देखो, ये देखो अभी 50% हमने थ्रोटल दिया है। अभी इसका लास्ट रीडिंग जाएगा 1900। ये देखो थोड़ा सा हम कम कम करते हैं इस थ्रोटल को। ये देखो अभी ज़ीरो से सिक्सटी परसेंट थ्रोटल तक आपका ये वाला सेंसर काम करता है, ठीक है। अभी आप इसमें अभी मान लो आप सिक्सटी सेवेंटी पे जा रहे हो, अभी आपने पूरा थ्रोटल दे दिया, तो फुल थ्रोटल दे दिया। ये देखो रीडिंग अभी सेंस नहीं कर पा रहा है। जो फुल थ्रोटल वाला रीडिंग है वो सेंस करेगा आपका तीसरा वाला जो पॉइंट बचा हुआ है वो वाला। ये जो दो का पॉइंट हमने इस दोनों से रीडिंग लिया था, ज़ीरो से सिक्सटी परसेंट थ्रोटल तक, हंड्रेड परसेंट हमने थ्रोटल नहीं दिया है। अभी जो लास्ट वाला ये ये वाला जो थ्रोटल, ये वाला जो पॉइंट बच रहा है, ये वाला पॉइंट सेंस करेगा कि बाइक आपने फुल थ्रोटल दिया है या फिर आप और भी थ्रोटल बढ़ाने वाले हो। ये थ्रोटल, ये वाला सेंसर आपका सिक्सटी परसेंट थ्रोटल के बाद काम करेगा। मैं आपको उसका लाइव प्रूफ दिखाता हूँ। सबसे पहले हम इसको इसका कनेक्ट करते हैं और जैसे देखो ये हमने कनेक्ट करा, ठीक है। अभी पिछले बार ने हमने देखा था कि हमने कनेक्ट करते हुए इसमें रीडिंग आ रहा था। अभी देखो कनेक्ट किया हुआ है बट इसमें रीडिंग नहीं आ रहा है, क्योंकि हमने थ्रोटल अभी बंद पोजीशन में रखा है। जब ये सिक्सटी परसेंट थ्रोटल क्रॉस करेगा तभी इसमें रीडिंग दिखा। देखो अभी ये थोड़ा हमने थ्रोटल दिया, देखो रीडिंग नहीं दिखा रहा है, नहीं दिखा रहा है। ये हमने सिक्सटी परसेंट थ्रोटल दे दिया, अभी देखो रीडिंग दिखाएगा। ये देखो आपको दिखा रहा हूँ, ये हमने देखो दूसरे किस पॉइंट पे कनेक्ट किया हुआ है। अभी देखो हमने रीडिंग नहीं दिखा रहा है, सिक्सटी परसेंट थ्रोटल दिया मतलब सिक्सटी पे हम क्रूज कर रहे हैं। तो अभी देखो सिक्सटी हो गया। अभी देखो लास्ट स्टेज में ना ये थोड़ा मतलब रीडिंग दिखा, देखो नाइनटीन हंड्रेड दिखा रहा है, नाइनटीन हंड्रेड के बाद दिखाएगा। देखो ये देखो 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 लास्ट पोजीशन में ये आपका रीडिंग दिखा रहा है। जब भी हम थ्रोटल को कम कर लेते हैं थोड़ा सा, ये देखो रीडिंग इसका बंद हो गया। मतलब इससे ये पता चलता है कि ये तीन पोजीशन तरीके से काम करता है। जब आप नॉर्मल क्रूज पोजीशन में जा रहे हो, मतलब आपका बाइक स्टार्ट है, थोड़ा बहुत जा रहे हो, सिक्सटी सेवेंटी पे बाइक चला रहे हो, तब आपका बाइक का टाइमिंग, स्पार्क प्लग का टाइमिंग नॉर्मल रहेगा। जब हायर आरपीएम पे जा रहे हो, ठीक है, तब आपका टाइमिंग और भी एडवांस तरीके से काउंटिंग होगा, क्योंकि इसमें देखो तीन पॉइंट है, ठीक है, ये दो नीचे के लिए और हायर आरपीएम के लिए ये वाला। तो इस तरीके से ये वाला सेंसर, ये वाला कार्बोरेटर का बहुत एडवांस हो जाता है। पल्सर से भी एडवांस हो जाता है। पल्सर में थोड़ा बहुत रीडिंग नहीं दिखाता, जस्ट कनेक्टिविटी दिखाता है कि ऑन है ऑफ है। इसमें प्रॉपर तरीके से रीडिंग दिखा रहा है कि सिक्सटी परसेंट थ्रोटल खुला हुआ है, सेवेंटी परसेंट थ्रोटल खुला हुआ है, उस हिसाब से बाइक को ये एडवांस करता है। अगर आपने ये वाला कपड़ा खोल कर रखा है, आपका बाइक हमेशा अपने मतलब फुल थ्रोटल दिया है तो एडवांस, तो टाइमिंग उसका एडवांस हो गया, तो एडवांस पोजीशन में हमेशा रहेगा, क्योंकि उसको पता नहीं चलेगा कि उसको हमेशा पता चलेगा कि भाई अपने इसमें कंटिन्यूटी नहीं दिखा रहा है, मतलब अपने क्या हुआ, फुल थ्रोटल आपका बाइक दे के रखा है, तो उस हिसाब से टाइमिंग करेगा। ऐसे इसमें आपका पेट्रोल ज़्यादा जाएगा, ठीक है। तो इस कपड़े को हमेशा लगा के रखें, इसमें थोड़ा बहुत भी पेट्रोल बचेगा और आपका बाइक का साउंड जो मतलब रिदम जो है ना, चाल जो है ना, वो ठीक रहेगा। ऐसा आपको प्रैक्टिकल लाइफ में ज़्यादा पता नहीं चलेगा, बट हाँ काम ये करता है, इसलिए ये सेंसर दिया हुआ है। प्रैक्टिकल करके मैंने आपको दिखा दिया है। और जो ये वाला कार्बोरेटर है, ये वाला जो ओल्ड कार्बोरेटर, इसमें स्टार्टिंग में जो आपका स्पार्क प्लग का टाइमिंग रहेगा, फुल थ्रोटल पे ही आपका टाइमिंग सेम रहेगा। इसलिए आपने देखा होगा अपने पिकअप जो है ना, आपका स्टार्टिंग में जो रहता है, ये ओल्ड वाले बाइक में बोल रहा हूँ, आपका सेवेंटी नाइन्टी के बाद मतलब नाइन्टी जाएगा, उस हिसाब से इसका जो स्पार्क प्लग का टाइमिंग है वो मतलब थ्रोटल में कोई भी चेंज नहीं होता है, पावर में कोई भी चेंज नहीं होता है। बट इसमें क्या होगा, इसमें देखना आप स्टार्टिंग में जो आपका बाइक पावर मिलेगा, ठीक है, आप हायर आरपीएम पे देखो और भी अच्छा पावर मिलेगा, इसलिए ये वाला सेंसर दिया रहता है। तो मैंने आपको प्रैक्टिकल करके दिखा दिया है, यही लोचा है, यही फंडा है इसका, इसका सेंसर का, और ये वाला जो सेंसर है पल्सर का, इसका ये आपका थ्रोटल है, इसमें एक चुंबक लगा रहता है, अदरवाइज आपका काम नहीं करेगा। मेरा चुंबक खो गया, मैंने इस अलग से इसको चुंबक का लगाया, और आप कोई भी चुंबक लगा सकते हो और इसको जस्ट चिपका देना अच्छे तरीके से, अदरवाइज घूम जाएगा। अगर चुंबक नहीं है तो आपका सेंसर लगा होगा तब भी कोई काम नहीं करेगा। तो लास्टली मैं आपको चेक करने वाला हूँ उन्नीस बीस का फ़र्क। इसमें मैग्नेट लगा हुआ है, सेंसर भी लगा हुआ है, कनेक्ट किया हुआ है। अभी बाइक को हम स्टार्ट करेंगे, आर लिंक पेज करते हैं।
आइए बाइक देखो, बाइक का ना आरपीएम, मतलब सच बात बोलूँ आपको फ़र्क नहीं पता चलेगा हंड्रेड परसेंट, बट मुझे फ़र्क पता थोड़ा बहुत चल रहा है। इसका रिदम ना थोड़ा चेंज हो गया, मतलब पहले से स्मूथ हो गया है, ठीक है, प्रॉपर तरीके से चल रहा है। अभी इस कंडीशन में ही आप इसका जो स्पार्क प्लग है, मतलब ये वाला कपलर है, ये हम निकाल देंगे। अभी बाइक को ये लगेगा कि बाइक हमने फुल थ्रोटल देके रखा है। अभी आरपीएम देखो, स्टेबल तो है, आरपीएम तो स्टेबल है, बट इंजन के रिदम में ना मतलब उन्नीस बीस का फ़र्क आया है, उन्नीस बीस का आपको पता नहीं चलेगा। तो यही फंडा है, मैंने आपको प्रैक्टिकल करके दिखा दिया है इस सेंसर का क्या काम रहता है। थ्रोटल पोजीशन, इसका जो ओल्ड कार्बोरेटर में सेंसर क्यों नहीं रहता है। थ्रोटल के साइड में ना इस तरह का तीन कलर, तीन कप, पिन का एक कपड़ा मिलेगा। बहुत सारे बाइक है, सभी बाइक में आते हैं। तो इसका क्या काम है, इसमें सिंगल स्क्रू रहते हैं। आई होप गाइस इस वीडियो से आपको बहुत सारा नॉलेज मिला होगा। अगर बहुत सारा नॉलेज मिला तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करें, और चैनल पर नए हैं तो डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल प्रेस कर दे। और अगर आपको कुछ भी बाय करना है हमारे वेबसाइट से तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक वेबसाइट का वहाँ से आप बाय एक बार कर सकते हैं और विजिट कर सकते हैं। सो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।